सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति शांति। पिछले भाग में एक समाज सेवी के लिए, एक कर्मयोगी के लिए, एक आदर्श मानव के लिए, जो उसके अंदर स्वभाव से दैवी गुण होने चाहिए, उसके पुराने अभ्यासों से, उसके पुराने परमार्थिक कार्यों के द्वारा जो उसने संजोया है, जिसको हम भाग्य प्रारब्ध भी कहते हैं, उसके द्वारा जो स्वाभाविक तरीके से उसके अंदर गुण होना चाहिए, उन गुणों में से नौ गुणों का हमने वर्णन किया था। आज पुनः भगवत गीता के एक श्लोक के द्वारा ग्यारह गुण जो भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बताए हैं, उन पर मैं प्रकाश डालूँगा। आइए शुरू करते हैं। अहिंसा सत्यम अक्रोधस त्यागः शांति अपैशुणम दया भूतेषु लोलुप्त्वम मार्दवम हीरचापलम। बहुत मार्मिक वर्णन है यहाँ पर, और जीवन में एक आस्तिक व्यक्ति के लिए सीखने की बहुत ज़्यादा यहाँ पर संभावना है। इससे बहुत कुछ हम अपने जीवन में सीख सकते हैं और अपने जीवन के अभ्यासों को बदल सकते हैं और अपनी वर्तमान स्थिति किस प्रकार की हम सेवा कर रहे हैं, किस प्रकार के कर्म कर रहे हैं, उसको ठीक ठीक न्याय के पुण्य और अपुण्य के तराजू पर भी तोल सकते हैं। तो इस श्लोक में भगवान श्री कृष्ण ने ग्यारह गुणों का, जैसे कि मैंने कहा, वर्णन किया है। पहला गुण बताया एक धार्मिक व्यक्ति के अंदर, एक सात्विक व्यक्ति के अंदर, एक भगवान का स्वरूप, एक श्रेष्ठ मानव के अंदर इन गुणों का समावेश होना चाहिए। भगवान ने जो ये गुण बताए हैं, जो भी हम सेवा कर रहे हैं, हमें यह ज्ञात होना चाहिए, जो भी हम परोपकार का कार्य कर रहे हैं, जो हम कर्मयोग कर रहे हैं, ये इसका एक्चुअली वास्तव में जो लक्ष्य है, दुखों से आत्यंतिक निवृत्ति हो जाए, ये मनुष्य की मूल मांग है। जो भी हमारे अंदर दुख हैं, जो भी हमारे जीवन में दुख हैं, एक बालक से लेकर एक वयोवृद्ध तक और एक अन्य प्राणी जीवधारी में भी एक चींटी से लेकर एक हाथी तक का यह स्वाभाविक एक सजीव एक व्यवहार है, एक लक्ष्य है कि मैं ये जीवन, ये पृथ्वी लोक पर आया हूं तो ये संपूर्ण दुखों से निवृत्ति हो जाऊं। तो उसके लिए साधना स्वरूप मनुष्य के लिए तो ये स्वभाव तो ही है कि हम इन गुणों को धारण करें और इन गुणों में वृद्धि करें। तो पहला गुण जो बताया, बोला मैंने अहिंसा सत्यम। अहिंसा मन से, वाणी से, कर्म से किसी प्रकार की हिंसा में हमारी लिप्तता ना हो। मनुष्य हम व्यवहार में कितने अधिक हम हिंसा करते हैं, व्यवहारिक रूप से भी हम बहुत ज़्यादा हिंसा करते हैं, आपने देखा होगा। प्राणियों को सताते हैं, फिर मांसाहार करते हैं, जानवरों को, बकरी गाय, भैंस अलग अलग पूरे विश्व में तो और जानवरों का भी हम वध करते हैं, लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा, ये इस प्रकृति के, इस सृष्टि के सिद्धांत, ये जो ग्लोबल वार्मिंग की जो समस्याएँ हो रही है आज भी इस प्रकृति रक्षण के लिए नहीं है, बल्कि प्रकृति के विनाश के ये कारण है। एक कारण है ये व्यवहारिक हिंसा, चाहे फिर आजकल तो आदमी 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 को भी मार देता है, ये तो महापाप कहा गया है। शास्त्रों में गाय को मारने को भी बहुत बड़ी हिंसा बताया गया है। तो ये स्वभाव जिसके अंदर है उसके अंदर सेवा प्रतिष्ठित नहीं हो सकती और सत, निष्काम कर्म योग की प्रतिष्ठा हो ही नहीं सकती। और फिर इंद्रियों से, वाणी से वाणी से भी बहुत बड़ी हम हिंसा करते रहते हैं दिन भर। तो ये हिंसा की प्रवृत्ति हमारे अंदर ना हो, हम दयावान बने, अहिंसक बने, ऐसा भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से आ, आ, कहा है। अहिंसा फिर सत्यम, फिर सत्य, आप इस शब्द से का बोध आप स्वयं रखते हैं, सत्य बोलना, जैसा इंद्रियों ने सुना, आँखों ने देखा, कान ने सुना, वैसा फिर उसका बखान करना, नहीं तो हम अपने स्वभाव के, अपने अनुकूलता के अनुसार उस सत्य की भाषा ही बदल देते हैं। तो ये जो स्वभाव है अहिंसा का, सत्य का, सत्य को धारण करने का, और सत्य उसका प्रबल होता है, उसका सत्य में गंभीर तत्व होता है जो सात्विक सेवाओं में लगा हो, जो निष्काम भावना से कार्यों को सृजन कर रहा हो, जो दैवी गुणों वाला हो, जो, जो कर्म को प्रभु सेवा को अर्पित करता है, उसके अंदर ये स्वभाव तो है, ये गुणों में वृद्धि हो सकती है और हो रही होती है, और जिनके अंदर नहीं है उनको इनको बढ़ाने का आह्वान किया है। तो अभयम अहिंसा सत्यम अक्रोधस, फिर एक अक्रोध, अंदर कुछ और हूँ और बाहर कुछ और हूँ, क्रोध नहीं करना। ये क्रोध बहुत बड़ा, ये रावण को बहुत बड़ा क्रोध था ना, कंस को बहुत बड़ा क्रोध था ना, और भगवान राम का चरित्र देखिए ठीक विपरीत में रावण के सम्मुख, उनके दुश्मन उनके आपसी मतभेद होने के कारण भी भगवान श्री राम भी उसके अच्छे की ही कामना करते थे। ये जो है ये दैवी गुण है। तो ये क्रोध में समाहित ना होना, और जो जैसे हमारा अंदर से छल हो और बाहर से हम दिखाएँ कि हम निर्दोष हैं, क्रोध नहीं कर रहे, तो ये भावनाएँ हमारे अंदर ना हो, क्रोध की संज्ञा ना हो, तो हमारे जीवन में क्रोध नहीं होगा तो हम पुण्यों को प्राप्त होंगे, शुभ फलों को प्राप्त कर पाएँगे और लंबी समय तक सेवा कर सकते हैं। न लंबे समय तक क्रोध का भाव नहीं होने से हम कोई भी सेवा को, कोई भी कर्म को दूरगामी परिणाम देने के लिए उसको प्रस्तावित आगे कर सकते हैं। तो अहिंसा सत्यम अक्रोधस त्याग शांति अपैसुणम। तो अगला गुण भगवान ने बोला इन ग्यारह गुणों में त्याग। अब त्याग देखिए कितना बड़ा विस्तार है, अगर इसको विस्तार से रखें माता पिता का बच्चों के प्रति त्याग। एक संन्यासी का त्याग, अब सोचिए एक माता पिता का त्याग है कि बच्चों को ये माँ बचाने के लिए माया मोह मोह से बाहर निकलकर हम त्यागपूर्ण उस बच्चे को तैयार करते हैं, उसके लिए सारी दूरदृष्टि रखते हुए उस बच्चे का निर्माण हम करने में सफल होते हैं तो त्यागपूर्ण एक व्यक्तित्व हम इंसान जो है संसार को दे पाते हैं। एक माता अगर त्याग करती है प्रातः काल जल्दी उठने का अभ्यास करती है, त्याग ही है, सुबह आलस्य आता है, लेकिन माँ को लगता है यार मुझे आलस्य त्यागना है अपने, तभी तो मैं स्वयं उठूँगी। मैं पिता कहता है कि मैं स्वयं प्रातःकाल जल्दी जगूँगा तो मेरी संतानें भी जल्दी जगेंगी। ऐसा जो ये भाव ही है, ये त्यागपूर्ण है। और फिर उसके लिए संसाधनों की, भौतिक संसाधनों की भी ज़रूरत है, लोग उधार करके अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। तो ये त्यागपूर्ण जीवन के लिए बात किया है और उसमें निष्कामता हो माता पिता के भी, नहीं तो फिर वो दुख के कारण ही होंगे आगे जाकर कि ऐसा ना हो कि मेरे को ये देगा, मेरे लिए बुढ़ापे का सहारा बनेगा, मेरे लिए अलग अलग मांगे जो हैं वो संसारिक होती हैं, उन मांगों में लिप्त ना रहकर भगवान के स्वरूप उस बच्चे को मानकर और भगवत्ता के लिए ही भगवान के आदेशानुसार मैं उस कर्म को कर रहा हूँ, उस सेवा को कर रहा हूँ, ये भाव आएगा तो ये त्यागपूर्ण कहलाएगा। ऐसा ही संन्यासी का भी है, जितना भी मेरे जीवन में यश है, प्रतिष्ठा है, मेरे अंदर ऐश्वर्य भगवान के आशीर्वाद से मुझे प्राप्त हुआ है, उसको मैं इस संसार के इस जड़ चेतन के लिए, भगवान के इस दिव्य स्वरूप के लिए मैं समर्पित करूं, ऐसा भाव ये त्यागपूर्ण जीवन को निर्देशित करता है। तो अहिंसा सत्यम अक्रोधस त्याग शांति अपैसुरम, शांति का भाव मतलब विपरीत चुनौतियाँ जीवन में आ जाती है, विपरीत परिस्थितियाँ भी तो आती है ना, उसमें भी धैर्य का नहीं खोना है। थोड़ा गर्मी हो जाती है तो हमारे अंदर विचलन हो जाता है, थोड़ा सर्दी आ जाती है तो हमारे अंदर विचलन हो जाता है। तो शांति का ये स्वाभाविक गुण है एक योगी का, एक संन्यासी का, एक तपस्वी का, एक प्रभु भक्त का, यह गुण ही है कि वह शांतिपूर्ण आचरण करे। आ, उसके विषम परिस्थितियाँ आकर आ जाती है सामने तो फिर भी धैर्य ना खोए, ऐसा शांति का यह प्रतीक है। अंदर से कुछ और हो, बाहर से कुछ और हो, मैं शांति दिखाने की कोशिश करूँ, अंदर से बहुत मेरे अंदर दुखों का हो, प्रवेश हो और बाहर से मैं दिखाऊं कि मैं शांत हूँ, ये व्यवहार जो है ये कपटता हो जाएगी फिर। इसलिए स्वभाव को बदलते हुए बर्फ जैसा हम अंदर से शांत हो जाएँ, शीतलता हमारे अंदर आ जाए, चंद्रमा जैसे हमारे अंदर शीतलता का अभाव हो जाए और बाहर से हम पूर्ण रूप से कर्मशील हो जाएँ। और सरल भाषा में कहे, अंदर से हम बुद्धत्व को प्राप्त हो जाए और बाहर से युद्धत्व को प्राप्त हो जाए। अंदर से हम बुद्ध बन जाएँ, बाहर से हम श्री कृष्ण बन जाएँ, श्री राम बन जाएँ। ये कर्मयोग की साधना के है, वो कर्म संन्यास की साधक अंदर से हो जाए। तो अं-, अंत में हमें पाना है कर्म संन्यास को। फिर अहिंसा सत्यम अक्रोधस त्याग शांति अपयसुण। अपयसुणम कहते हैं निंदा। हम व्यवहारिक काल में देखिए हमारा पूरा जो दिन है, अगर कभी भी हम मन को अवकाश रहता है, किसी कर्म की साधना में नहीं रहते, किसी सेवा में नहीं रहते, तो निंदा पुराण हमारी शुरू हो जाती है। आपने घरों में भी देखा हो, माता बहनें कितनी निंदा करती हैं एक दूसरे की, मैंने देखा। फिर पिता सुबह सुबह उठता है, अपने मित्र से रोड पे मिलने जाता है, तो उनसे सुबह सुबह तो योग ध्यान का होता है, लेकिन दिन भर जिस समय भी मन को आकाश रहता है, जो ब्रह्म मुहूर्त का समय है, उसी समय से ये कर देते हैं, पार्क में घूमने जाते हैं। लेकिन वहां राजनीति के बाद वो नेता ऐसा है, ये नेता है, मेरा अड़ोसी ऐसा है, पड़ोसी ऐसा है, ऐसे ही माताएं आपसी दोस्ती के साथ, दोस्तों के साथ ऐसा व्यवहार करने लग जाते हैं, सास की चुगली करने लग जाते हैं, सासू माता पार्क में बैठकर बुजुर्गों के साथ अपनी बहू की बुराई करने लग जाते हैं। ऐसे घर में बैठ के हम दूसरे का घरों की निंदा पुराण करने लग जाते हैं। तो ये एक आदर्श, एक जो सेवा भावी है, एक आदर्श निष्काम कर्म भावी व्यक्ति है, उसके अंदर, उसके व्यवहार में, उसके जीवन में ये चीजें रहेंगी नहीं। ऐसा भगवान श्री कृष्ण ने कहा, वो तो ये निंदाओं को सुनना ही नहीं चाहता है। निंदा उसका, निंदा करना, पर निंदा करना ये उसका स्वभाव ही नहीं है। वो तो हमेशा सृजनात्मक बातों को करने वाला है। सृजन जहां से कुछ निकले, ये क्योंकि समय बहुत कम है ना जीवन में। मृत्यु एक सौ साल की उम्र स्वाभाविक बताई गई है, तो कितना कम समय है और इस मानव रूप में हम आए हैं, तो हमारे पास कहाँ समय है दूसरे की निंदा करने का। हम नए नए अन्वेषणों, इस भगवान के इस सृष्टि को दिए हुए उन रहस्यों, उन गूढ़ रहस्यों को जानने के लिए प्रवृत्त हूँ। क्यों मैं क्यों हूँ, मैं क्यों आया हूँ, मैं क्या कर्तव्य है, मेरा आगे जीवन का लक्ष्य क्या है, आज तक जो समय चले गया उसमें मैंने क्या किया, आगे क्या करना है, और मुझे कैसे इस अपने परिवार से लेकर इस राष्ट्र के लिए, इस विश्व के मंगल के लिए मैं कितना अच्छा कर सकता हूँ, और क्या-क्या मेरे अंदर सामर्थ्य है जिसको मैं प्रयोग करके अपना भी भला कर सकता हूँ, इस देश धर्म संस्कृति का भी अच्छा कर सकता हूँ। यह सोचने वाला कौन है? यह वो सात्विक दैवीय गुण वाला व्यक्ति है, जो सात्विक सेवक है, उसके अंदर यह गुण है। तो अहिंसा, सत्यम, अक्रोधस, त्याग, शांति, अपैसुण। फिर दया, सभी भूतों में दया का भाव। पंच तत्वों से बना यह संसार है, ये वायु भी शुद्ध हो, ये अग्नि भी शुद्ध हो, सब अपना अपना काम कर रहे हैं ना। पृथ्वी लोक है, भूमि को मैं दूषित ना करूं, जल को दूषित ना करूं। फिर भूत जितने भी ये संसार में आत्माएं हैं, जैसे मनुष्य रूपी आत्मा है, अन्य जीव चौरासी करोड़ योनियों की बात की गई है उन जीवों के लिए तो उनके प्रति भी दया का भाव मेरे अंदर हो। एक चींटी से लेकर एक हाथी पर्यंत जितने भी जानवर हैं उनके प्रति दया का भाव। दया नहीं है, क्षमा करने का भाव नहीं है तो दया का भाव नहीं होगा, माफ करने का भाव नहीं होगा, और अंदर से करुणा, दया, वात्सल्य, प्रेम वो अगर स्फुटित हो नहीं रहा है तो कैसे हम सेवा कर सकते हैं, कैसे हम निष्कामता जीवन में ला सकते हैं, कैसे हम उस परमेश्वर द्वारा, उस परमपिता परमेश्वर द्वारा बताए गए सिद्धांतों का पालन कर सकते हैं। तो अहिंसा, सत्यम, अक्रोध, त्याग, शांति, अपैशुनम, दया, भूतेषु लोलुप्तम। सभी जितने भी भूत है, भूतों के लिए पंचतत्वों से बनाया हुआ संसार है, और साथ ही साथ जितने प्राणी हैं उनके प्रति दया का भाव। ये दया जो है वैयक्तिक दया के लिए कहा गया है। जो सामूहिक, मतलब अगर दया किसके प्रति, जो व्यक्तिगत, लेकिन सामाजिक जैसे आप युद्ध तो लड़ने पड़ेंगे, सामाजिक युद्धों में तो समाहित होने पड़ेगा। महाभारत का युद्ध हो रहा है तो वहां कौरवों पर दया की बात नहीं कही है, वहां तो उसको भगवान श्री कृष्ण क्लैब्यम मा समगम पार्थ नैतृत्व पद्धति शूद्रम हृदय दौर्बल्यम त्वाक्तो उत्तिष्ठ परम तप कह दिया भगवान ने। भी तो उठ, इस नपुंसकता की बात को छोड़, वहां वो सामूहिक, क्योंकि वहां से वो लोग जो है जो सामूहिक अहित कर रहे हैं इस संसार का, इसलिए वहां का रोल अलग हो जाता है। तो ऐसी दया जो इस संसार के लिए, इस भूतों जो पंचभूत है और ये पूरे प्राणी जाति के लिए, इस प्रकृति के संविधान के लिए जो भगवान ने यह संविधान बनाया है, जिसको आज की डेट में कहते हैं कि सांसारिक लौकिक भाषा में कह देते हैं कि ये जो है ये ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ये कारण क्या है? ये उसी का कारण है, ये दया का भाव नहीं होना, प्राणियों में दया का भाव नहीं होना। आज के युग में जैसे कोरोना वायरस आया है, ये क्या कारण है? ये उसी का परिणाम है, दया का भाव नहीं होना। अगर वैदिक सिद्धांतों के अनुसार संसार चलता, हमारी जो विश्व की प्राचीनतम, विश्व की प्राचीनतम संस्कृति ये वैदिक संस्कृति है, इसके जो प्रावधान हैं, इसके जो वैज्ञानिक नियम हैं, ये जो हमारे ऋषि मुनियों के त्याग के बल पर, समर्पण के बल पर जो उन्होंने पुरुषार्थ किया, उसको मानने वाली यह दुनिया होती, चाइना ने इसको माना होता तो ये स्थिति नहीं आती। उनके पापों का दंड ये करोड़ों लोग आज नहीं करते इस कोरोना वायरस के रूप में। तो ये जहां पर विज्ञान खत्म होता है वहां हमारे ऋषियों की दृष्टि खुलती है। जहां संसार का बुद्धि का स्तर, सोचने का स्तर समाप्त तो हो जाता है, वहां हमारे ऋषियों का जो ज्ञान शुरू होता है। आप सोचिए कितनी गूढ़ता है, कितना, कितने मूल में जाकर उस रचयिता के इस जो दृश्य ये पृथ्वी लोक है, इसके मूल में जाकर हमारे ऋषियों ने ये विचार लिखे होंगे। ऐसे केवल ये कोई शास्त्र लिखना मतलब ये एक मतलब उपन्यास नहीं है, ये जो है उनके जीवन के जो अन्वेषण है, जो साइंटिफिक तरीके से उन्होंने जीवन को जिया और उससे जो त्यागपूर्वक जो उन्होंने ध्यान किया, योग किया, जप किया, उसके द्वारा जो एनर्जी, जो कॉस्मिक एनर्जी उन्होंने प्राप्त की है, उसका परिणाम है ये विचार उत्पन्न होना। तो मैंने कहा, जहाँ साइंस समाप्त होता है, वहाँ तो भगवान का और हमारे ऋषियों का ज्ञान उत्पन्न होता है। तो अहिंसा, सत्यम, अक्रोधस, त्याग, शांति, अपैसुणम, दयाभूते से अलोलुप्त्वम। अगला गुण बोला अलोलुप्त्वम, कामना रहित। इंद्रियों का विषय से संयोग होने पर उसमें आसक्ति नहीं होना, ये गुण बोला अलोलुप्तम होता है ना, ये गुण समाहित हमें होने ही चाहिए हमारे अंदर, तभी तो हम किसी भी कार्य को दैवी रूप में कर सकते हैं। एक देवता जो है ना, देवता मतलब होता है देने वाला, जो जो देवता होता है देने वाला, एक जो समाज सेवी है, एक सेवा धर्म को निभाने वाला व्यक्ति का जो है ये गुण है अलोलुप्तम। इंद्रियों का विषयों के साथ सन्निकर्ष होने के कारण भी उसमें भगवत्ता देखना, न कि उसमें खो जाना, उन भोगों में खो जाना। मतलब एक मिठाई की दुकान पे गए तो हमारे अंदर मिठाई खाने का उत्पन्न हुआ, ये जिह्वा एक रस जो है, ये भोग है, तो अब आसक्ति हो गई तो एक लड्डू, दस लड्डू, तो ऐसा नहीं कि दस लड्डू खा ले हम, तो हमारी ये भी ताकत हो अंदर मेरे चाहे तो इतनी इंद्रियाँ संयमित हो जाएँ तो लड्डू खाने का मन कर रहा है फिर भी हम मन को मारने की ताकत रखते हैं। कान गलत विषयों पर जा रहे हैं, कान कोई अड़ोस पड़ोस में हमारे किसी की निंदा कर रहा है, तो मेरा यह इतने अंदर से आत्मबल हो कि मैं बलपूर्वक इंद्रियों को चाहे शुरुआत में तो वहाँ से हट सकूँ, मैं उसमें खो ना जाऊँ। नहीं तो विषयों के भोगों में, वासनाओं में रुचि बढ़ जाती है तो आदमी उसमें धीरे धीरे फिसल जाता है, उसमें खो जाता है। तो इसीलिए भगवान ने कहा अलोलुप्ता होनी चाहिए। अलोलुप्तम बोला कि इंद्रियों के विषयों के साथ संयोग होने पर भी उसमें खो मत जाना। तो अहिंसा, सत्यम, अक्रोधस, त्याग, शांति, अपैसुणम, दया, भूतेषु लोलुप्तम, मार्दवम। अगला गुण बताया मार्दवम, मृदुता, कोमलता स्वभाव में। हमारे स्वभाव में कठोरता नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम अगर अच्छे कर्मों को करने वाले होंगे, जो भी समाज सेवक होते हैं, जो भी निष्काम कर्मियों की साधना करने वाले होते हैं, जो भी योगी होते हैं, उनका ये स्वभाव ही होता है अंदर से धीरे धीरे वाणी के द्वारा फिर वो कोमलता मधुरता, मृदुलता उनके स्वभाव में आने लगती है। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा, ये दैवी गुण वाले लोग हैं, जो ये देवता है, लोग, लोगों का परोपकार कर रहे हैं, इस समाज का, इस राष्ट्र का, इस मानवता का जो अभीष्ट, जो सेवा कर रहे हैं, उनकी सेवा के लिए यह गुण है कि मृदुलता हो, उनके अंदर जीव में मार्दोम का गुण हो, उनके अंतःकरण में पूर्ण पवित्रता हो, ये भाव जो है ये इसकी ओर बखान करता है। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि अर्जुन, जिसके अंदर ये गुण नहीं है, ऐसा भी हो सकता है किसी के अंदर ना हो, तो वो धीरे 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 अपने गहन अभ्यासों के द्वारा, अपने अभ्यासों का परिणाम ही तो हमारा प्रारब्ध है, तभी तो हम अपने को बदल सकते हैं। भगवान थोड़ा देगा ये गुण, हमें स्वयं अपने को परिवर्तन करने का अभ्यास करना है, अपने में बदलाव करने का अभ्यास करना। फिर अगला गुण बताया ही, मतलब लज्जा। ये भी बहुत बड़ा गुण। देखिए ग्यारह गुणों में से यही, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। मतलब आ, कोई भी गलत काम करने में लज्जा तो आती है ना हमें, तो उस लज्जा को महसूस करना, भैया मुझे ये गलत नहीं बोलनी है, अंदर से आत्मा गवाही दे, अरे मैंने झूठ बोल दिया तो मुझे इसका अगली बार से झूठ नहीं बोलना। ये लज्जा शास्त्रों के और लोक व्यवहार शास्त्र जो लिखे गए हैं, वेद, उपनिषद, गीता, दर्शन, उसमें जो महापुरुषों ने जो वाणी बोली है और साथ ही साथ जो लोक व्यवहार के लोकाचार के विपरीत हो, कहीं पर अच्छी लोग बैठे हैं, कुछ सत्संग कर रहे हैं, आपने वहां पर जाके कुछ गलत शब्द बोल दिए, कहीं पर अच्छा धार्मिक चिंतन हो रहा है, आध्यात्मिक चिंतन हो रहा है, वहां के विपरीत भाषण आप करके आगे, तो ये, ये दैवी गुण नहीं है। ये जो ईश्वर भक्त, ये निष्काम कर्म करने वाले के गुण नहीं है। वो देश काल परिस्थिति से और साथ ही साथ स्वभाव जन स्वभाव से ही इसकी ओर अच्छे कामों में अपनी आहुति डालने वाला व्यक्ति होता है, वो दैवी गुण वाला होता है, वो निष्काम कर्म योगी होता है। उसको कहते हैं सेवा धर्म, जो अब उसका कर्तव्य है, सेवा का धर्म है, उसको निभाने वाला व्यक्ति होता है। ऐसा भगवान ने अर्जुन से कहा। ऐसे गुणों को क्या होता है, जैसे भगवान ने कहा कि भाई वो शांत होता है, उसके शारीरिक जो बनावट है ना, वो रूप लक्षण भी है ना, वो भी कहीं कुछ न कुछ संदेश ये नहीं है। जो काक चेष्टा को ध्यानम जो आचार्य चाणक्य ने बोला है ना, तो वो उन गुणों का कि जिस कार्य को हम कर रहे हैं उसमें खो जा, क्रोधस त्याग शांति अपैसुणम दया भूतेषु लोलुप्त्वम मार्दवम हीर चापल। तो इनके बिना, इनको जीवन में धारण किए बिना, अभी और भी गुण हैं, कुल 26 गुण है, ये दैवी गुण है। एक सेवा भावी के लिए, एक सेवा निष्काम सेवा करने वाले के लिए, एक कर्म योगी के लिए, एक सेवा धर्म को निभाने वाले लोगों, जो लोग हैं उनके लिए ये अभीष्ट है। इसके अलावा तो कहीं दूसरा रास्ता उस भगवत प्राप्ति का भी नहीं है और इस संसार से शांतिपूर्वक विदाई का भी नहीं है। तो इन गुणों को हम बचपन से ही अभ्यास करेंगे और अपने ऐसे गुरुजनों, ऐसे माता पिता के सानिध्य में बैठो जो बचपन से ही हमें इस ओर निर्देशित करे, हमें इन चीज़ों को सुधार करना है। ये चरित्र निर्माण की कक्षा है। ये चरित्र निर्माण तो चरित्र निर्माण हो गया तो हमारा जीवन निर्माण हो जाएगा। हम सेवा भी श्रेष्ठ कर सकते हैं, हम अभीष्ट कर्मों का योगदान ही संसार के लिए कर सकते हैं। तो इतने महान गुणों का यहाँ पर वर्णन भगवान ने किया है। तो पहले श्लोक में हमने नौ गुण बताए थे तो उसको भी आप सुना होगा। और ये श्लोक के माध्यम से ग्यारह, फिर ये कुल छब्बीस गुण अगले जो भाग में है, फिर हम और अन्य गुणों का बखान करेंगे। फिर जो ये दैवी गुण है, इसके इसके विपरीत जितने गुण हैं, वो अदैवी हैं, ये हमें सोचना है। जो भी मैं जैसे अहिंसा कर रहा हूँ तो हिंसा ये राक्षसों का गुण है। अहिंसा सत्यम सत्य असत्य जो हो गया फिर, वो दुर्गुण जो हो गया, वो राक्षसी गुण है, वो सेवा वाले का नहीं होता है। अहिंसा सत्यम अक्रोध, क्रोध करना, अक्रोध का क्रोध, ये ऐसे इसके ठीक विपरीत जो गुण है तो वो गुण है, वो जो हिंसक व्यक्ति के हैं। तो इन गुणों के समावेश के बिना हम इस संसार का उपकार तो कर ही नहीं सकते, इस संसार में अच्छा तो कर ही नहीं सकते। इसलिए हमारा प्रयास रहे, पूरी कोशिश रहे कि इन गुणों में हमारी पूर्णता वृद्धि हो, इन गुणों को ध्यान में रखकर, इन गुणों में समाहित होकर जो गुण हमारे अंदर नहीं है, कम है, उनमें हम वृद्धि करें तो हम स्वयं सुख को प्राप्त कर सकते हैं, आनंद को प्राप्त कर सकते हैं और अपने से लेकर, परिवार से लेकर इस राष्ट्र के लिए, इस विश्व के लिए मंगलकारी हो सकते हैं, शुभ फलदायक हमारा जीवन हो सकता है। ये छोटा सा जीवन भगवान ने हमें दिया है, इसको खुशी खुशी जीना, उत्साहपूर्वक जीने का अभ्यास ये शास्त्र हमें कराते हैं, गुरुजन कराते हैं, तो उनकी आज्ञा का पालन करते हुए हमें अपने कर्तव्य को ठीक से करना है और अपने स्वभाव में, अपने व्यवहार में बदलाव लाना है यथा योग्य जहाँ जरूरत है। और जो गुण हमारे अंदर अच्छे हैं उनको तो वो भगवान की विभूति है हमें, वो भगवान का प्रसाद है हमें, उसको तो ये धन्यवाद करना चाहिए माता पिता को, गुरुजनों को, जिस ऐसा वातावरण आपको दिया और जिन गुणों की कमी है उनको बढ़ाने का हमें अभ्यास करना है। तो फिर अगले गुणों का विषय अगले अध्याय में रखेंगे। तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूँ। ओम शांति शांति शांति।
वैदिक चैनल पर।